हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे पशुओं में होने वाली खुरपका और मुंहपका बीमारी के बारे में। इसके बारे में हम संपूर्ण जानकारी के बारे में बात करेंगे, तो इसी के साथ चलो वीडियो शुरू करते हैं। खुरपका और मुंहपका रोग जो है वो दो खुरों वाले पशुओं जैसे गो पशु, भैंस, भेड़, बकरियों तथा सूरों आदि में होने वाला एक उच्च संक्रामक विषाणुजनित वायुकोशीय रोग है। आर्थिक व्यवहार के संदर्भ में FMD विश्व में सर्वाधिक महत्वपूर्ण पशु रोग है, जिसके कारण दूध उत्पादन में कमी, वृद्धि दर में गिरावट, बांझपन, बैलों की कार्य क्षमता में कमी होना, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में व्यापार निषेध होता है। और नेक्स्ट हम देखें तो चिकित्सीय और दिखाई देने वाले लक्षण कौन कौन से हैं, तो इसमें ज्वर यानी कि बुखार जो है वो 104 डिग्री से 106 डिग्री फ़ारेनहाइट तक होता है। और भूख समाप्त होना यानी कि पशु को भूख नहीं लगती है। मंदता यानी कि पशु सुस्त हो जाता है। अत्यधिक लार निकलना, पशु के अत्यधिक लार का स्राव होता है। मुँह में फफोले होना यानी कि जो जीभ है, तालू है, इन सभी पर फफोले हो जाते हैं, जीभ छिल जाती है। खास तौर से मसूड़ों और जीवा पर फफोले अधिक होते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप अल्सर होते हैं। खुरों के अंदर अंतर डिजिटल स्थान में अल्सर और घाव होना यानी कि जो दोनों खुरों के बीच वाला स्थान है उस पर घाव अधिक हो जाते हैं और पशु चलने फिरने में असमर्थ हो जाता है। गाभिन पशु में गर्भपात यानी कि जो पशु गाभिन होते हैं वो समय से पहले ही बच्चे को जन्म दे देते हैं और गर्भपात हो जाता है। स्तन सूजन यानी कि पशुओं के जो अडर है, अडर वाले भाग में टीट एडिमा हो जाता है यानी कि थनों में सूजन आ जाती है। नेक्स्ट हम देखते हैं संचरण और फैलाव। तो इसमें आहार और जल के द्वारा संक्रमित पशुओं के साथ निकट संपर्क से दूषित वस्तुओं के ज़रिए, एरोसोल के ज़रिए और पशुओं के आवागमन के ज़रिए से। उपचार एवं नियंत्रण के बारे में देखें तो एक बार पशु के संक्रमित हो जाने पर कोई तात्कालिक उपचार नहीं है, यानी कि इस बीमारी का टीकाकरण ही उपचार है। संक्रमित पशु को अलग करके लक्षण सूचक उपचार देना चाहिए। पशु के घावों को एक प्रतिशत पोटेशियम परमैंगनेट सॉल्यूशन यानी कि लाल दवा से, लाल दवा से साफ करना चाहिए और बोरोग्लिसरीन से धोया जाता है। पैर के घावों को एक प्रतिशत पोटेशियम सॉल्यूशन अथवा जीरो पॉइंट फाइव से वन प्रतिशत बेकिंग सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट से धोया जाता है और एंटीसेप्टिक क्रीम लगाई जाती है। पशु को रखने के स्थान को उपयुक्त कीटाणुनाशक से साफ करना चाहिए। अब इसमें देख लेते हैं रोकथाम के लिए क्या क्या है। तो सभी पात्र गोपशु और भैंस का नियमित रूप से वर्ष में दो बार टीकाकरण कराना बहुत ज़रूरी है। टीकाकरण के पश्चात प्रतिरक्षा विकसित होने में 10 से 15 दिन लगते हैं। FMD नियंत्रण कार्यक्रम के तहत टीका मुफ्त है। अपने पशु के टीकाकरण के लिए स्थानीय पशु चिकित्सा संस्थान से संपर्क करके पशुओं के टीकाकरण करवाना ज़रूरी है। अधिक जानकारी के लिए कृपया अपने निकट के पशु चिकित्सा अस्पताल एवं डिस्पेंसरी से संपर्क करना चाहिए। तो इस प्रकार ये थी FMD यानी खुरपका और मुंहपका बीमारी के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में और नए वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।